नमस्कार दोस्तों बहुत बहुत स्वागत करता हूँ आपके अपने चैनल Mr. Technical सरमाजी पे दोस्तों आज की वीडियो में आपसे डिस्कस करने वाला हूँ आपकी ही अपने प्राउलम कई लोगो ने पूछा कि क्या हम आपने Google Ads अकउंट से किसी और की वीडियो को प्रमोट कर सकते हैं या नहीं तो दोस्तो आगे यही वीडियो में आपको बताओंगा कि कैसे आप गूगलflyettes से कुछ आपको प्रॉमोहट करेंगे सात ही साथ धूस्टो step by step पर पर स्क्रीन पे मैं आपको जोए करके भी दिखाओंगा इससे पहले कि दोस्तों मैं आपको स्क्रीन पे ले करके चलूँ अगर आप मेरे वीडियो पे पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब का लाल कलर का बटन वीडियो के निचे दिख रहा होगा एक वर जरूर प्रेस कर दें दोस्तों ताकि ऐसी धर सारी वीडियो आपको मिलती रहें चलिए सुरू करते हैं सो फार्ली गाइज आप मेरे स्क्रीन पे आच चुके हैं और हम बात करेंगे कि दूसरे के हम जो है यूटुब चैनल के वीडियो को कैसे प्रोमोट करेंगे उसके लिए दूसरो सबसे पहले जो हैं हमें अपना ब्राउजर उपेंट कर लेना ह ब्राउजर उपेंट करने के बाद आपको जो है गूगल एड्स पे जाना है यादर है गूगल एड्स और गूगल एड्स दोनों अलग अलग पेज़े से तो आपको जह है एड्स.google.com पे जाना है मैंने यहां पे पुक मार्क में सेफ रखा था तो हमने क्लिक किया है आप वेबसाइट उपर देख सकते हैं एड्स.google.com यहां पर जो हमारा पेज़ लोड होने लगा है दोस्तों जैसे यहां पर आपका पेज़ लोड हो जाता है कुछी दिर में आपके सामने गूगल एड्स का इंटरफेस आपके सामने आ जाएगा जिसमें के इंप्रेशन आप्शन पे चेले जाना है देख सकते हैं यहां पर सेटप लिखा हुआ है इसमें आपको सबसे नीचे लाष्ट ठरड नमबर पे आपको लिंट्ट आकाउंट का यहां पर जो है आपको क्लिक कर देना है फ्रक्लिक करने को पर पेज़ लोड होने लगी गा और कुछी दिर में आपके सामने दूसरा नया इंटरफिश ओपन हो जाएगा देख सकते हैं आप यूटूब है उपर में जिसमें की लिखा हुआ है टू लिंक्ड यानि कि दो अकाउंट यहां पे यूटूब के पहले से लिंक है अभी यूटूब वाले ही लाइन में आपको जो है लास्ट नया इंटरफिश आपके सामने आजाएगा जिसमें की आपके जो जो अकाउंट पहले से लिंक है वो जो है यहां पे सोने लगेंगे देख सकते हैं मेरे दोनों अकाउंट यहां पे लिंक है तो यहां पे जो है मैं दोनों यूटूब चैनल के वीडियो को जो है यहां पे अभी प्लस पर हम CLICK कर दिए हैं उपर में PLUS में CLICK करने का मतलब है कि हमें और भी ACCOUNTS यहांप एड करने है यूटुवE चानल एड करने है तो हम PLUS पर क्लिक करेंगे इसके पाद यूटूबE YouTube Channel के नीचे यहांपे सर्च में हम चैनल का लिंक पेश्ट कर देंगे या फिर चैनल का नाम लिख देंगे तो यहां पे जो है हम चैनल का नाम लिखते हैं और नाम लिखते ही जो है यहां पे हमारा चैनल आ जाएगा देख सकते हैं कि हमने नाम लिखा और चैनल का नाम जो है यहां पे आ चुका है मुझे जो है दूसरे के वीडियो को promote करना है इसलिए जो है मैंने दूसरे के वीडियो पर क्लिक किया यहाँ पर channel सेलक्ट किया अब जो है यहाँ पर पूछ रहा है select channel honor तो channel honor जो है क्या आपने on किया है इस channel को नहीं तो मैंने just someone is on this channel पर ग्लिक कर दिया निक यह channel दूसरे का है promote मैं कर रहा हूं उसके बाद जो है नीचे बोल रहा है enter email address तो यहां पर जो है हमें email address देना पड़ेगा email address के लिए इस channel के जो है honor का email address यहां पर इंटर करना पड़ेगा तो आईए जो है फटाफट से यहां पर email address इंटर कर लेते हैं तो दोस्तों हमने जो है यहां पर email address जो है डाल दिया है अब जो है नीचे आपको कुछ भी नहीं करना है नीचे जो है आपको send request का option मिलेगा यानि कि आपको जो है यह लिखा हुआ content जो है आपके YouTube channel के इसी email ID पर बेज़ दिया जाएगा ताकि जो है आप verify कर सके कि आपने खुद ही इस process को किया है और आपने पर्मिशन दिया है किसी भी बंदे को जिसका Google Ads पर है वह आपके चैनल को promote करेगा तो यहां पर जो है मैंने घर के चैनल को जो है यहां पर link करना था तो मैंने जो है email ID खोल लिया है email ID पर सेम यहां पर linking request आया हुआ है देख सकते हैं यहां पर रिक्वेस्ट आगया Google Ads की तरफ से कि क्या आप जो है इस चैनल को अलाव करते हैं इस request से link करने के लिए तो हमने जो है चीजे देख लिए है और मैं permission देने जा रहा हूं review link request पर देख सकते हैं review link request पर हमने क्लिक तिया और यह जो है हमें redirect कर रहा है अपने यूटूब creator studio पर हमारे जो है पेज अब यहां पर लोड होने लगा है पेज YouTube creator studio उसी चैनल का है जिसे हमें add करना है तो हम जो है यहां पर थोड़ा दिर वेट कर लेंगे हमारे सामने जो है Google Adsense account linking के लिए जो है यहां पर एक interface आया है जिस पर की पॉप up open है इसमें जो है enter a link name यानि की link name पूछ रहा है तो link name जो है मैं channel का नाम ही टाल देता हूं मैंने copy किया उपर से और paste कर दिया उसके बाद जो finally नीचे जो है link का option है जैसे मैं link पर करूंगा मेरा जो है यह YouTube channel मेरे Google Ads से link हो जाएगा देख सकते हैं account link saved यानि के हमारे जो है link save हो चुका है चलिए और वापस से चलते हैं अपने Google Ads account पे और देखते हैं कि हमारा link यहां पे successfully सेफ हुआ है या नहीं link हो गया है या नहीं अगर आप जो है अपने किसी भी चैनल को promote कर रहे हैं और वह link नहीं करते हैं तो यहां पर आपको दिक्कत हो सकती है इसलिए जो है पहले link कर लें उसके बाद ही जो है promote करें अब जो है मैं इस चैनल के वीडियो को promote कर सकता हूँ आई होप सो कि आपका जो है डाउट क्लियर हो गया होगा असी डेसरी वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब और लाइक कमेंट सेर करना तब तक के लिए जैन